हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं इतिहास के चैप्टर जो कि प्लस टू का है, इसमें हमारा क्वेश्चन जो है अत्यंत महत्वपूर्ण है, जिसके विषय में हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। आज हमारा क्वेश्चन जो है, पांचवी रिपोर्ट क्या थी और इसका उद्देश्य क्या था और इसकी आलोचना किस प्रकार की गई थी। ये क्वेश्चन कई मायने में बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम व्यू से भी जरूरी है, क्योंकि इसमें हम पाँच पांचवी रिपोर्ट के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं, जिसमें इंग्लैंड में गंभीर वाद विवाद का आधार बन गई थी। ठीक है, ये रिपोर्ट में आखिर थी क्या जिसकी वजह से जो है इंग्लैंड में गंभीर वाद विवाद का जो है सबसे बड़ा विषय के रूप में उभरा था। ठीक है, इसमें अगर आप देखना चाहोगे, समझना चाहोगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। इसमें हम अगर बात करें पांचवी रिपोर्ट की तो कहते हैं अठारह सौ तेरह ईस्वी में ब्रिटिश संसद में इसको पेश की गई थी। ये रिपोर्ट कई मायने में इतना इंपॉर्टेंट था, कहते हैं इसमें सारी बातों को जो है विस्तार पूर्वक चर्चा की गई थी। पांचवी रिपोर्ट जो कि संसद में पेश की गई थी, यह रिपोर्ट में पांचवी थी क्योंकि ये पांचवा नंबर का रिपोर्ट था। पहले चार रिपोर्ट जो थी पहले ही पेश कर किए जा चुकी थी। ठीक है, ये पांचवा रिपोर्ट था और इसलिए इसे पांचवी रिपोर्ट के अंतर्गत लिया गया। इसको इसलिए इतनी खासियत दी गई क्योंकि ये बहुत बातों पे जो था जमींदारों के लिए, कलेक्टरों के लिए और राजस्व संबंधी आंकड़े, अधिकारी सभी के विषय में जो था विस्तार पूर्वक जो है इसको बनाई गई थी। और कहा जाता है कि ये कई मायने में इंपॉर्टेंट इसलिए भी थी क्योंकि ये जो थी सारे प्रशासन क्रियाकलापों के बारे में तैयार की गई थी और ये ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बनाई गई थी। और कहते हैं इसमें एक हज़ार दो सौ पुष्ट की ये रिपोर्ट थी, जिसमें आठ सौ से अधिक जो है पुष्प परिक्षेप के थे। इसमें जमींदार हो, रैदाली हो, अर्जित विभिन्न विभिन्न जिलों के कलेक्टर की रिपोर्ट इसमें सम्मिलित थी और राजस्व संबंधी आंकड़े भी इसमें इकट्ठा किया गया था। और अधिकारी द्वारा बंगाल एवं मद्रास के राजस्व तथा न्याय प्रशासन के लिखित टिप्पणियों भी शामिल की गई थी, जो कि बहुत ज़रूरी थी। इसलिए इस पांचवी रिपोर्ट जो है बहुत काफ़ी विवाद का विषय बना था। तो ये बात आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा कि इसमें जो है 1813 में जो है ब्रिटिश संसद में इसको पेश किया गया और ये पांचवी रिपोर्ट थी। इससे पहले चार रिपोर्ट पेश की जा चुकी थी और ये भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रशासन एवं क्रियाकलाप के बारे में तैयारी की तैयार बताई गई थी। यानी देखा जाए तो ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में बताया गया था कि इनका जो है भारत में क्या स्थिति है, ठीक है। और 102 पन्ने की ये बनाई गई थी, इसमें आठ आठ सौ से अधिक जो है परिविष्ट के थे, ठीक है। और इस तरह से जो था ये सारी जमींदार, ताली और राजस्व संबंधी आंकड़े जो थे इसमें सम्मिलित थी। तो ये सारी बातें आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। यदि बात हम अगर करें इसके पांचवी रिपोर्ट के अंतर्गत इसके उद्देश्य की, तो कहते हैं पांचवी रिपोर्ट का उद्देश्य क्या थी ये जानना आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। कहते हैं कंपनी ने जब से यानी 1765 से बंगाल की भागदौड़ संभाली थी, यानी देखा जाए 76 में इन्होंने बंगाल पे अपना जो है पुण्य अधिकार कर लिया था कंपनी के द्वारा, तभी से इंग्लैंड में अपने क्रियाकलापों पर बारीकी से नज़र रखे जाने लग गई थी कि बंगाल में जो है कंपनी की क्या क्रियाकलाप है। और ये इंग्लैंड वालों की तरफ से रखी जा रही थी कि कहीं कंपनी अपनी फ़ायदे तो नहीं सोच रही है। ब्रिटेन में बहुत से ऐसे वर्ग थे जो भारत तथा चीन के साथ व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार के विरोधी थे। यानी बहुत बड़ी बात यहाँ पर आती है कि ब्रिटिश में जो बहुत से ऐसे वर्ग थे, यानी ब्रिटिश में जो वहाँ के लोग थे, बहुत से ऐसे वर्ग थे जो भारत तथा चीन के साथ व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एक अधिकार के सदैव विरोध किया करते थे। वो चाहते थे कि उस शाही फरमान को रद्द कर दिया जाए जिसके अनुसार कंपनी को यह एकाधिकार दिया गया था कि वो सिर्फ जो है अपना ही फायदा करेगी। इस अधिकार को जो है वो रद्द कर देना चाहते थे, क्योंकि ये अधिकार जो थी शाही थी। अगर आपको याद हो तो उस समय जो थी राजशाही जो है रूल रेगुलेशन चलती थी, यानी राजाओं का उस समय राज हुआ करता था और ये फरमान जो थी राजाओं के द्वारा लगाई गई थी और ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने जो था अपनी कूटनीतियों से लागू करवाया था। ठीक है, भारत के साथ व्यापार करने में इच्छुक निजी व्यापारियों की संख्या बढ़ती ही जा रही थी, क्योंकि उस समय भारत उभरता हुआ देश था और यहाँ पर संसाधनों की भरमार थी, इसलिए भारत के साथ व्यापार करने के लिए हर निजी व्यापारी जो थी बढ़ती चली गई उनकी संख्या। ब्रिटेन के उद्योगपति भी माल के लिए भारत का बाजार जो है खुलवाने के लिए इच्छुक थे। यानी जो ब्रिटेन के उद्योगपति हुआ करते थे वो भी चाहते थे कि यहाँ के जो है भारत का जो है व्यापार, ठीक है, भारत के जो है बाजार और व्यापार खुलने के इच्छुक थे। कई राजनीतिक समूहों का तो यह भी कहना कहना था कि बंगाल विजय का लाभ केवल ईस्ट इंडिया कंपनी को ही मिल रहा था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी हर तरह से जो है अपना फायदा कर रही थी, संपूर्ण ब्रिटिश राज्य को नहीं मिल रहा था। यानी ब्रिटिश में देखिए कंपनी था और ब्रिटिश के सारे लोगों को इसका फायदा नहीं मिल रहा था, सिर्फ एक कंपनी को मिल रहा था, संपूर्ण विश्व जो है ब्रिटिश राष्ट्र को नहीं मिल रहा था, इसलिए भी वो काफ़ी खफा हो गए थे। कंपनी के अनुसार जो है कई कुशासन को यहाँ अव्यवस्थित प्रशासन के विषय में प्राप्त सूचना पर ब्रिटेन में वाद विवाद होने लग गई, क्योंकि ये सारी कंपनियाँ के जो थी एक तरह से कुशासन थी और अव्यवस्था का प्रतीक था, इसलिए हर क्षेत्र में जो था वाद विवाद की घटनाएँ होने लग गई। कंपनी को अधिकारों को जो है लोभ, लालच और भ्रष्टाचार की घटनाएँ को ब्रिटेन के समाचार पत्रों में खूब उछाला गया। कहते हैं उस समय हर एक अखबार में जो था कंपनी के बारे में, उनके अधिकारियों के बारे में लोभ, लालच और भ्रष्टाचार की घटनाओं के विषय में हर समाचार पत्र में जो है खूब उछाला जाता था। अंततः ब्रिटिश संसद ने भारत में कंपनी के शासन में नियंत्रण करने के लिए अठारहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में अनेक अधिनियम पारित किए गए और उस अधिनियम में बहुत सी ऐसी बातें थी जो कंपनियों पर जो है रोक लगाने के लिए बनाई गई थी।
कंपनी को बाध्य किया गया कि वो भारत के प्रशासन के विषय में नियमित रूप से अपनी रिपोर्ट ब्रिटिश संसद को भेजे, क्योंकि अकेला ही लाभ कमाना ये बहुत बड़ी दयनीय स्थिति थी। कंपनी के कामकाज की जाँच करने के लिए कई समितियाँ नियुक्त की गई थी और इसके लिए पांचवी रिपोर्ट भी ऐसी ही एक प्रबल समिति द्वारा तैयार की गई थी। यानी पांचवी रिपोर्ट जो थी एक समिति द्वारा तैयार की गई थी, जिसमें जो है ईस्ट इंडिया कंपनी यानी जो कंपनियाँ थी उसमें पैनिक नज़र थी। यह रिपोर्ट भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के स्वरूपों एवं ब्रिटिश संसद के गंभीर वाद विवाद का आधार बनाई गई। यानी इसको जो है संसद में चर्चा करने के लिए पांचवी रिपोर्ट तैयार की गई और इस पांचवी रिपोर्ट के आधार पर जो है भारत में जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थिति के विषय में विस्तार पूर्वक जानने का जो है मिला और इसमें वाद विवाद भी हुआ। लेकिन अगर इस बात को हम आगे देखें तो इसमें आलोचना आलोचना का आधार, देखिए आलोचना भी इसमें की गई। तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि पांचवी रिपोर्ट के अंतर्गत उद्देश्य और आलोचना किस प्रकार की थी। तो कहते हैं आलोचना का आधार इसलिए भी बना क्योंकि ग्रामीण बंगाल के संबंध में पांचवी रिपोर्ट में दिए गए साक्ष्य बहुमूल्य थे, क्योंकि जो पांचवी रिपोर्ट दिए गए थे उनमें जो साक्ष्य प्रस्तुत किए गए थे, साक्ष्य का अर्थ अर्थ होता है सबूत, जो उन्होंने सबूत पेश किए वो बहुत ही बहुमूल्य थे। परंतु ऐसी सरकार रिपोर्ट को सावधानी पूर्वक पढ़ना और समझना आवश्यक था। देखिए कोई भी रिपोर्ट तो कोई भी पेश कर सकता है, लेकिन उसके महत्व को उसके बारे में समझना ये बहुत बड़ी बात थी। हमें यह जानने की ज़रूरत है कि ये रिपोर्ट किसने और किस उद्देश्य से लिखी थी। आधुनिक शोधों से पता चलता है कि पांचवी रिपोर्ट में दिए गए तर्कों और साक्ष्यों के बिना किसी आलोचना आलोचना को स्वीकार नहीं किया जा सकता। आपने देखा होगा कि कोई भी अपराधी तभी अपराध घोषित होता है जब उसके जो है रिगार्डिंग कोई सबूत मिलता है। तो कहते हैं पांचवी रिपोर्ट तो तैयार की गई, लेकिन कंपनी पे जो जो दोष लगाई गई उसमें कुछ साक्ष्य का भी प्रमाण दिया गया और यही साक्ष्य के प्रमाण जो थे अत्यंत महत्वपूर्ण थे, क्योंकि इससे कंपनी की जो है कूटनीतियों का पता चलता था, उनकी अपनी जो है स्वार्थों का पता चलता था। इसलिए बहुत से आलोचकों ने इस बात को जो है गंभीरता से लिया था। कहते हैं शोधकर्ताओं ने जो है ग्रामीण बंगाल में औपनिवेशिक शासन के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए बंगाल के अनेकों जमींदारों को जो है अभिलेखारों और जिलों के स्थानीय अभिलेखों की सावधानी पूर्वक जाँच करना स्टार्ट कर दिया। बंगाल के रहने वाले जमींदारों के जो है सारी लेखा जोखा का जो है बहुत सावधानी पूर्वक जाँच की गई। इसे पता चलता कि चलता है कि पांचवी रिपोर्ट लिखने वाले अधिकारी कंपनी की आलोचना करने पर तुले हुए थे। यानी वो ये पांचवी रिपोर्ट उन व्यक्तियों द्वारा लिखा गया जो कंपनियों की जो है कार्य से संतुष्ट नहीं थे और उन्होंने जो है पांचवी रिपोर्ट तैयार किया और इसको जो है संसद में पेश करने के इच्छुक थे। इसलिए रिपोर्ट में जो है परंपरागत जमींदार सत्ता के पतन का वर्णन बढ़ा चढ़ा के भी किया गया था कि यहाँ पर जमींदारी सत्ता जो है खत्म हो गई है। जिस पैमाने पर जमींदार लोग अपनी ज़मीन खो रहे थे उसके बारे में भी बढ़ा चढ़ाकर वहाँ पर लिखा गया। सच्चाई तो यह है कि जमींदारों की नीलामी की जाती थी, यानी जमींदार जो होती थी, जमींदारियों की नीलामी की जाती थी तथा जमींदार ए नए नए हरकंडे अपनाकर अपनी जमींदारी को बचा लेते थे। इसलिए रिपोर्ट में परंपरागत जमींदारी सत्ता के पतन का वर्णन बढ़ा चढ़ाकर किया गया था, यानी छोटी बातों को बहुत ही जो है गंभीर रूप में जो है बताने की कोशिश किया गया था। जिस पैमानों पर जो है जमींदार लोग अपनी ज़मीन खो रहे थे, उसके विषय में भी बढ़ा चढ़ाकर लिखा गया कि वो कारण क्या थे, उनके कारण गलत रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया। सच्चाई तो यह है कि जमींदारियों जो नीलामी की जाती थी, यानी जमींदारियों की जो नीलामी की जाती थी, तब भी जमींदार नए नए हरकंडे अपनाकर अपनी जमींदारी को बेच लेते थे और वहाँ कम मामलों में ही वे विस्थापित होते थे। यानी देखा जाए तो वही बात आ जाती थी कि वो अपने लोगों को ही नीलामी के रूप में बैठा देते थे और नीलामी होने पर वो अपनी ज़मीन स्वयं ही खरीद लेते थे। तो इस तरह के हथकंडे जो है अपनाया जा रहा था, इस वजह से बहुत से लोग जो थे दुखी थे, इसलिए उन्होंने पांचवी रिपोर्ट तैयार किया जो इंग्लैंडों के गंभीर जो है वाद विवाद का कारण बना। और ये कई मायने में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम व्यू से और एग्जाम में आने की चांसेस भी है। एक बार मैं फिर से क्वेश्चन दोहरा देता हूँ जिसमें हमें बताया गया था कि पांचवी रिपोर्ट क्या थी और इसका उद्देश्य और इसका आलोचना। ये क्वेश्चन कुछ इस रूप से भी हो सकता है कि पांचवी रिपोर्ट इंग्लैंड में गंभीर वाद विवाद का आधार क्यों बनी थी। तो आप ये सारी बातें बता सकते हो कि ये पाँच वर्ष जो पांचवी रिपोर्ट थी उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में ब्रिटिश संसद में पेश की गई थी। ये जो थी भारत में इंग्लैंड कंपनी की जो स्थिति के और क्रियाकलाप के बारे में तैयार किया गया था। और ये जो थी 102 पुष्टों की पेज थी जिसमें जो है जमींदार और राजस्व संबंधी आंकड़े सारे चीज़ों की जो है विस्तार पूर्वक टिप्पणी की गई थी। कहते हैं ये इसका उद्देश्य के रूप में यही आप लिख सकते हो कि ये सिक्स सेवेंटी सिक्सटी फाइव बंगाल की भागदौड़ संभाली गई, यानी कंपनी के द्वारा जो सत्रह सौ पैंसठ में जो है बंगाल की भागदौड़ संभाली गई थी, उस समय से लेकर आज तक की जो सारी जो है घटनाओं का इसमें जो है विस्तार पूर्वक चर्चा की गई थी, जिसमें कंपनियों को ये आरोप लगाया गया था कि वो सिर्फ अपनी ही फ़ायदा कर रहे हैं।